हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम लोग चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि आपके पर्सन जब भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं तब आपके बारे में क्या soch rahe हैं। क्यों? क्योंकि ये रीडिंग टाइमलेस है, लेकिन स्टिल जनरल भी है, तो जनरल की तरह ही लीजिए, जितनी रेजोनेट करे रखें, जो ना रेजोनेट करे जाने दें। अगर ये रेजोनेट नहीं करती है तो बहुत सारी रीडिंग्स ऑलरेडी ऐसी अपलोडेड हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं। सिक्स ऑफ वैंड्स है फर्स्ट कार्ड, सेकंड है nine of wands, fire energy काफ़ी ज़्यादा है, एरीज लियो साज एनर्जी हो सकता है आप इस जोडियक से डील कर रहे हो या आपके person. Five of wands, okay, तो मैं बता देती हूँ कि आप किस सिचुएशन से डील कर रहे हैं। फैमिली इन्फ्लुएंस relationship में आपके काफ़ी ज़्यादा है। आप लोगों की फैमिली नहीं मान रही है, हो सकता है आपकी ना मान रही हो, ये भी हो सकता है कि उनकी ना मान रही हो, जिसकी वजह से ना आपके पर्सन बहुत ज़्यादा सैड हैं। वो आपकी तरफ नेक्स्ट एक्शन लेना चाहते हैं एंड हो सकता है कि आप लोगों में कब कई बार ऐसा हो जाता हो कि बात कम हो जाती हो, या फिर इन दिनों ऐसा हो रहा हो कि बात कम हो रही हो। और क्यों कम हो रही है? क्योंकि फैमिली नहीं मान रही है, आपके पर्सन फैमिली को मना नहीं पा रहे हैं, जिसकी वजह से हो सकता है आप उनसे नाराज़ हो गए हों या फिर आपके आर्ग्यूमेंट्स हो गए हों जिसकी वजह से बात कम हो गई हो एंड आपके पर्सन को काफ़ी ज़्यादा बुरा भी लग रहा है। वो आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं आपके कॉल मैसेज का कि आप कब दोबारा उनसे कनेक्ट होगे एंड उनसे प्यार से बात करोगे, या कब वो आपको अनब्लॉक करके आपसे कनेक्ट होंगे एंड आप दोनों की प्यार भरी बातें होंगी। तो मैं आपको बता दूं कि आपके पर्सन आपके लिए तड़प रहे हैं, आपके लिए इंतज़ार कर रहे हैं, उनको बुरा भी लग रहा है, फैमिली उनकी बात सुन नहीं रही है। जब भी वो आपके बारे में फैमिली से बात करने के बारे में सोचते भी हैं तो उनके मन में एक द्वंद्व सा छिड़ जाता है और उन्हें लगता है कि उनकी फैमिली तो बिल्कुल नहीं मानेगी, जिसको देखकर और सोचकर वो अक्सर चुप हो जाते हैं। अगर बात की जाए कि अभी वो आपके बारे में क्या soch rahe हैं, अभी वो उन मोमेंट्स को काफ़ी ज़्यादा याद कर रहे हैं जो आप दोनों ने किसी टाइम पर बहुत बेहतरीन तरीके से बिताए थे। आपके पर्सन आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं। वो चाहते हैं सारे लड़ाई झगड़े जो हैं ओवर हो जाएं, कॉन्फ्लिक्ट जो हैं वो रिसॉल्व हो जाएं एंड इस रिश्ते में एक सक्सेसफुल मोमेंट आए। वो इस रिश्ते में सक्सेस चाहते हैं, वो आपसे शादी करना चाहते हैं, वो आपसे रीयूनाइट होना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ तभी जब फैमिली मानेगी। लेकिन क्यों फैमिली नहीं मान रही है? क्योंकि इस वजह से वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। वो वेट कर रहे हैं राइट टाइम का, जब उनकी फैमिली मान जाए और फैमिली के साथ वो आपकी तरफ आगे बढ़ें, आपका रिश्ता लेकर मैरिज का या फिर आपके साथ रीयूनाइट होने के लिए।
तो फ्रेंड्स, ये आपको बहुत चाहते हैं और ये आपसे रीयूनाइट भी होना चाहते हैं, आपसे मैरिज भी करना चाहते हैं, लेकिन फैमिली के अगेंस्ट जाकर नहीं, फैमिली को मनाकर, जो कि एक बहुत ही मुश्किल लग रहा है प्रेजेंट की सिचुएशन को देखकर। इन चीज़ों में टाइम लग सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पर्सन खुदगर्ज हैं या आपको बहुत मिस भी कर रहे हैं और काफ़ी कुछ झेल रहे हैं जो शायद ये आपको बताते ना हो। एंड I know कि आप भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए, तो मीनवाइल आपके लिए क्या गाइडेंस है वो हम चेक करते हैं। आपके लिए है द एम्परर एनर्जी. डिवाइन आपको कहना चाह रही है कि आपने जो निर्णय ले लिए हैं आप उन निर्णयों पे बने रहें तो बेहतर होगा और अपने पर्सन को एफर्ट्स लगाने दें, क्योंकि आपने जो करना था अब आप कर चुके हो। अब मैक्सिमम थिंग्स आपके पर्सन को ही हैंडल करनी है, तो आप थोड़ा सा बोल्ड बनिए, स्ट्रॉन्ग बनिए एंड अपने निर्णयों पर बने रहें। जो भी डिसीजन आपने लिए हैं उन पर कायम रहें एंड डेफिनेटली अपने पर्सन को चीज़ों को सॉर्ट आउट करने का मौका दें, सो दैट वो सॉर्ट आउट करके इस रिश्ते की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी उठा पाएँ। तो ये थी फ्रेंड्स आपकी reading. Thank you so much for watching. Take care, good day.